Welcome to Study Watch. A Strange Wrestling Match Chapter-10. A Strange Wrestling Match, जैसा मैंने आपको बताया कि एक अजीब सा रेसलिंग मैच, ये चैप्टर 10 है Class 6 की इंग्लिश सप्लीमेंट्री की book A Pact with the Sun का ये चैप्टर है। वो दो भागों में है, पार्ट 1 और पार्ट सेकेंड में। तो पार्ट 1 की दो वीडियो बना दी गई है, उसे आप देख सकते हैं सर्च करके, और ये सेकेंड पार्ट की ये फर्स्ट वीडियो है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं आगे क्या होता है। Vijay Singh demonstrated his strength. Vijay Singh demonstrated, Vijay Singh ने दिखाया। डिमॉन्स्ट्रेटेड का मतलब क्या है? शोड, डिस्प्लेड। उसने दिखाया his strength, अपनी ताकत, अपनी शक्ति, अपनी ताकत विजय सिंह ने दिखाई। By crushing what the ghost thought was a piece of rock. By crushing, crush करके, मसल करके, किसे? What the ghost thought, जो जिसे घोस्ट समझता था, जिसे घोस्ट सोचता था। थॉट का मतलब क्या है? समझता था, सोचता था। Was a piece of rock, कि वो एक चट्टान का टुकड़ा है। विजय सिंह ने अपनी ताकत एक चट्टान के टुकड़े को मसल करके दिखाया, जिस चट्टान के टुकड़े को वो घोस्ट समझता था कि वो एक क्या है, वो पीस ऑफ रॉक है। ठीक है, चलिए। The ghost avoided a wrestling bout with Vijay Singh. Ghost avoided, ghost ने अवॉइड किया, वो बचा किससे? अ रेसलिंग बाउट से, एक बॉक्सिंग मैच से। बाउट का मतलब क्या है? बॉक्सिंग मैच को हम बाउट कहते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है, कुश्ती के मैच को भी हम बाउट कह सकते हैं। तो उस रेसलिंग मैच से, उस कुश्ती के मैच से उस, वो उसने अवॉइड किया, उससे वो बचा वो घोस्ट। बट लेकिन decided to conquer him through cheating. But decided, लेकिन उसने फैसला किया, उसने निश्चय किया। टू कंक्वेयर, कंक्वेयर का मतलब क्या है? डिफीट, हराने का। हिम किसे? हिम किसके लिए? विजय सिंह के लिए। विजय सिंह को हराने का उसने फैसला किया थ्रू चीटिंग, बेईमानी से। बेईमानी से उसने विजय सिंह को हराने का उसने निर्णय लिया, निश्चय किया, फैसला किया। ही इनवाइटेड विजय सिंह, उसने विजय सिंह को आमंत्रण दिया। इनवाइटेड का मतलब क्या है यहाँ पर? आमंत्रण दिया, बुलाया। To be his guest for the night, कि वो रात में उसका गेस्ट हो जाए, उसका मेहमान हो जाए। विजय सिंह को उस घोस्ट ने इनवाइट किया, आमंत्रण दिया कि वो रात में उसका क्या हो जाए, उसका अतिथि हो जाए, उसका मेहमान हो जाए। चलिए आगे देखते हैं स्टोरी में। Vijay Singh picked up a piece of rock from the sand. Vijay Singh ने उठा लिया, पिक्ड अप का मतलब क्या है? कलेक्टेड, उसने उठा लिया, लिफ्टेड उठा लिया, अ पीस ऑफ रॉक, एक चट्टान का टुकड़ा, फ्रॉम द सैंड, रेत से। उसने रेत से एक चट्टान का टुकड़ा उठा लिया। Take this, he offered it to the ghost. उसने घोस्ट से कहा, ही ऑफर्ड, उसने ऑफर किया, उसने देने की कोशिश की घोस्ट को, उस भूत को। टेक दिस, वो कहता है ले लो इसे। He offered it to the ghost, उसने घोस्ट को देने की कोशिश की। ऑफर्ड का मतलब क्या है? प्रोवाइडेड, ट्राई टू गिव, देने की कोशिश की। एंड स्क्वीज इट हार्ड, और वो कहता है इसे निचोड़ो। ऐसे तो स्क्वीज का मतलब तो होता है निचोड़ना, लेकिन यहाँ पर क्या है, फर्मली प्रेस, बहुत ही ज़ोर से दबाना यानी उसे मसलना। तो वो कहता है टेक दिस, अब यहाँ पर ये जो सेंटेंस है टेक दिस एंड ऑफर, ये एक में है, take this and squeeze it hard, और इसे कस के, इसे ज़ोर से, हार्ड का मतलब क्या है, कस के या फिर ज़ोर से ताकत लगा करके इसे मसलो। It is filled with fluid, इसमें तरल पदार्थ भरा हुआ है। ये फ्लूइड का मतलब क्या है, तरल पदार्थ, लिक्विड, इसमें ये लिक्विड से भरा हुआ है, फ्लूइड का मतलब भरा हुआ है। See if I am wrong, देख लो अगर मैं गलत हूँ तो। सी देख लो, इफ आई एम रॉन्ग, अगर मैं गलत हूँ तो तुम इसे क्रश करके देख लो, इसमें से लिक्विड ही निकलेगा। While the ghost try to squeeze the rock first with one hand then with both. While जब the ghost try to squeeze, जब उसने उसे फर्मली प्रेस करने की कोशिश की, उसे निचोड़ने की कोशिश की, उस रॉक को, उस चट्टान के टुकड़े को, फर्स्ट विथ वन हैंड, पहले उसने एक हाथ से कोशिश की, एक हाथ से, देन विथ बोथ, फिर उसने दूसरे हाथ से भी कोशिश की, अपना दूसरा हाथ भी लगा लिया। Vijay Singh stealthily took out the egg from his pocket. इसी दौरान क्या हुआ, Vijay Singh stealthily took out, Vijay Singh ने चोरी से निकाल लिया। स्टेल्थली का मतलब क्या है, देखिए यहाँ पर सीक्रेटली, ठीक है, चुपके से, गुप्त रूप से। टूक आउट द एग, निकाल लिया उस अंडे को। टूक आउट का मतलब क्या है, निकाल लिया अंडे को, फ्रॉम हिज पॉकेट, अपनी जेब से, उसने अपनी जेब से उस अंडे को निकाल लिया। इसी दौरान जब वो अपने हाथ से चेंज कर रहा था, पहले उसने एक हाथ से उसे स्क्वीज करने की कोशिश की उस पीस ऑफ रॉक को, फिर उसने दूसरा हाथ लगाया। तो इसी दौरान विजय सिंह ने मौका देख करके अपने जेब से जो वो सन की बुढ़िया ने जो उसे एग और वो सॉल्ट दिया था, उसे उसे वो निकाल लेता है। तो पहले वो एग को निकालता है, अंडे को निकालता है, फिर देखते हैं क्या होता है। Vijay Singh snatch the rock from the ghost. Vijay Singh ने भूत से वो चट्टान छीन ली, यानी उस चट्टान का टुकड़े को उसने उसे छीन लिया। स्नैच का मतलब क्या है, ग्रैब्ड फोर्सफुली, जबरदस्ती ले लेना, छीन लेना। And placed it between both hands, और इसे दोनों हाथों के बीच में रखा। प्लेस्ड का मतलब क्या है, रखा, इट इसे, बिटवीन बोथ हैंड्स, दोनों हाथों के बीच में, एंड स्क्वीज्ड, और इसे दबाने लगा, फर्मली प्रेस करने लगा। एट वंस, तुरंत ही, एट वंस का मतलब तुरंत ही, द येलो यॉक, जो उसकी जर्दी होती है अंडे की, येलो पीले रंग की, जो बीच में होता है, जो एग है ये, ये, ये बीच में यहाँ पर येलो कलर का एक, उसे यॉक बोलते हैं, ठीक, और ये वाइट कलर का होता है। तो एट वंस, तुरंत ही, द येलो यॉक, जो पीले रंग का उसकी जर्दी होती है, वो oozed from around his fingers, वो टपकने लगी। ऊज्ड का मतलब क्या है यहाँ पर, सीप्ड, सीप का मतलब होता है जो धीरे धीरे बूंदों से छनता हुआ जो चीज़ गिरती है उसे सीप कहते हैं, लेकिन यहाँ पर हम इसको समझेंगे कि ऊज का मतलब टपकने लगा, गिरने लगा, फ्रॉम अराउंड हिज फिंगर्स, उसके उंगलियों के चारों ओर से वो लिक्विड गिरने लगा जो येलो कलर का होता है। And crackling of the eggshell created the illusion of the stone being crushed, और जो क्रैकलिंग, जो उसके कड़कड़ाने की, जो उस शेल के टूटने की आवाज़ थी, the egg shell, egg shell की जो टूटने की आवाज़ थी, क्रिएटेड द इल्यूजन, उसने एक भ्रम पैदा किया, ठीक है। क्रिएटेड द इल्यूजन का मतलब क्या है, उसने भ्रम पैदा किया किस चीज़ का, of the stone being crushed, कि एक पत्थर तोड़ा जा रहा है, एक पत्थर निचोड़ा जा रहा है, तोड़ा जा रहा है। तो इस तरह का भ्रम वो पैदा करता है ये जो एक शेल है, उसकी जो खोल है उसके टूटने की जो आवाज़ आती है। इल्यूजन का मतलब क्या है? फॉल्स आइडिया, ठीक, जैसा मैंने आपको बताया भ्रम। The ghost was so astonished he did not notice Vijay Singh bending to clean his hands with sand and disposing of the telltale shell. The ghost was so astonished, वो इतना ज़्यादा आश्चर्यचकित हो गया था, वो इतना ज़्यादा एस्टोनिश्ड हो गया था। एस्टोनिश्ड का मतलब क्या है? अमेज्ड, बहुत ज़्यादा वो आश्चर्यचकित हो गया था। ही डिड नॉट नोटिस, उसने नोटिस नहीं किया, उसने ध्यान नहीं दिया। विजय सिंह बेंडिंग की विजय सिंह नीचे झुकता है, बेंडिंग का मतलब क्या है? झुकता है। टू क्लीन हिज हैंड्स, अपने हाथों को साफ करने के लिए, विथ सैंड्स, रेत से, रेत से अपने हाथ को साफ करने के लिए जब विजय सिंह झुकता है तो इस बात को वो जो घोस्ट है वो नोटिस नहीं कर पाता है। And disposing of the telltale shell, और जो टेल टेल था, जो स्टोन के टूटने का, वो उसके खोल को उसने धीरे से वहाँ से डिस्पोज कर दिया, उसे भी वहाँ से निकाल दिया। तो यहाँ पर जो टेल टेल है इसका मतलब होता है रिवीलिंग, जैसे कोई चीज़ दिखाने वाली जो चीज़ थी उसे, उससे भ्रम पैदा करने वाली जो चीज़ थी, इसलिए उसके यहाँ पर टेल टेल लिखा हुआ है। चलिए आगे देखते हैं। Vijay Singh then picked up another piece of rock, फिर विजय सिंह ने, विजय सिंह देन, फिर विजय सिंह ने पिक्ड अप, कलेक्टेड, उठाया, उठा लिया, अनदर पीस ऑफ रॉक, दूसरे चट्टान के टुकड़े को, and gave it to the ghost, और इसे उस भूत को दे दिया। विदाउट अ वर्ड, बिना किसी शब्द के, बिना एक शब्द कहे, द घोस्ट टूक इट, भूत ने इसे ले लिया, फेल्ट इट, इसे महसूस किया, यानी इसे उसने देखा कि ये क्या चीज़ है, एंड पियर्ड एट इट, और इस पर उसने बहुत ध्यान से नजर गड़ाई और इसे देखने की कोशिश की। ऐसे पियर्ड का मतलब होता है झांकना, ठीक है, और एक पियर का मतलब होता है जो ऑफ द सेम एज, जो एक जैसी एज होती है, पियर ग्रुप जिसे हम कहते हैं वो। तो यहाँ पर पियर्ड एट इट का मतलब इसे देखने की उसने कोशिश की। Vijay Singh put his hand into his pocket, Vijay Singh ने अपने हाथों को अपने जेब में डाला, and take out the lump of salt, और उसने उस नमक के ढेले को बाहर निकाल लिया और उसे उसने निकाल लिया, जो उस सन की बुढ़िया ने जो उसे दिया था एक अंडा और एक नमक का ढेला, तो उसे वो इसी पर्पस के लिए उसने दिया था। तो यहाँ पर अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करते हुए विजय सिंह ने उसे भ्रम पैदा करने के लिए, अपने आप को बहुत ज़्यादा ताकतवर दिखाने के लिए और उस भूत के कॉन्फिडेंस को कमज़ोर करने के लिए उसने ऐसा किया। चलिए देखते हैं आगे क्या आता है। This is only a stone, protested the ghost. उस घोस्ट ने प्रोटेस्ट किया, उसने ऑब्जेक्ट किया। प्रोटेस्टेड का मतलब क्या है? विरोध करना, कहना। This is the only stone, ये सिर्फ एक पत्थर है। एंड एनीवे, कोई बात नहीं, it is too dark to see, और इसे देखने के लिए बहुत रात हो गई है, बहुत अंधेरा है। मतलब ये है कि इसका इतना अंधेरा है कि इसे देखा नहीं जा सकता, ये नज़र नहीं आ सकता। Never heard of a ghost who can't see in the dark, कभी ऐसे घोस्ट के बारे में नहीं सुना जो अंधेरे में ना देख सकता हो। Never heard of a ghost, कभी भी ऐसे भूत के बारे में नहीं सुना, हु कांट सी, जो ना देख सकता हो, इन द डार्क, अंधेरे में, जो अंधेरे में ना देख सकता हो, ऐसे किसी भूत को मैंने आज तक कभी नहीं सुना।
ऐसा विजय सिंह का कहना। रिमार्क्ड विजय सिंह, विजय सिंह ने टिप्पणी की। रिमार्क का मतलब क्या है? टिप्पणी करना। विजय सिंह ने टिप्पणी की कि ऐसा तो मैंने कभी देखा ही नहीं, ऐसा कोई भूत जो अंधेरे में ना देख सकता हो, क्योंकि भूत तो अंधेरे में चलने के लिए ही जाना जाता है, ठीक है। वो जो भूत होते हैं उनसे डर अंधेरे में ही लगता है, अगर दिन में भूत दिखे तो लोग उतना डरेंगे नहीं, ठीक। चलिए, that stone which you hold in your hand contain salt. वो कहता है दैट स्टोन, वो पत्थर, which you hold in your hand, जो तुम्हारे हाथों में है, जो तुमने अपने हाथ में लिया है, कंटेन सॉल्ट, उसमें नमक है। क्रम्बल इट एंड सी, इसे क्रश करो, इसे तोड़ो, एंड सी, और देखो। अगेन, एक बार फिर, the ghost try to crush the stone, एक बार फिर उस भूत ने उस स्टोन को क्रश करने की, तोड़ने की कोशिश की, बट इन वेन, लेकिन ये भी व्यर्थ रहा। इन वेन का मतलब क्या है? यहाँ पर किसी प्रयास में असफल होना, उसी को लिखते हैं इन वेन या फिर इन स्मोक, ठीक है। His effort to crush the stone went in smoke. हम इसे अगर इंग्लिश में बोलना चाहें तो ऐसे कह सकते हैं कि उसका जो पत्थर तोड़ने का प्रयास था वो असफल रहा, वो उसमें कामयाब नहीं हुआ, वो ऐसा नहीं कर सका। He handed over the stone to Vijay Singh, उसने वो स्टोन, वो पत्थर विजय सिंह को दे दिया। हैंडेड ओवर का मतलब क्या है? रिटर्न, गिव बैक, वापस फिर से दे देना। The ghost was now beginning to doubt his ghostly powers. The ghost was now अब beginning to doubt, the ghost was now beginning to doubt, अब वो घोस्ट था वो अब संदेह करना शुरू कर दिया। बिगिनिंग टू डाउट का मतलब क्या है? संदेह करना शुरू करना। बिगिनिंग का मतलब क्या है? स्टार्टिंग, शुरू करना। हिज घोस्टली पावर, अपनी भूतिया शक्तियों पर अब उसे संदेह होने लगा, अब वो संदेह करने लगा, उसे शक होता है अपनी शक्ति पर, अपनी ताकत पर। चलिए आगे देखते हैं। I can see that you are not going to be a worthy opponent. I can see that, मैं देख सकता हूं कि you are not going to be a worthy opponent, कि तुम एक योग्य विरोधी नजर नहीं आते हो, तुम एक योग्य विरोधी नहीं हो, तुम ऐसे नहीं हो कि तुम मुझसे अच्छे से लड़ पाओगे, मुझे तुम्हारे अंदर कुछ ऐसी खास बात नजर नहीं आ रही है। What's the use of wrestling with a weakling whom I can floor in a minute. What the use, क्या फ़ायदा है of wrestling with a weakling, ऐसे कमज़ोर आदमी से कुश्ती करने का। रेसलिंग विद अ वीकलिंग का मतलब क्या है कि ऐसे कमज़ोर आदमी से कुश्ती करने का। व्हाट्स द यूज, क्या फ़ायदा है, क्या मतलब है इसका। Whom I can floor in a minute, जिसे मैं एक ही मिनट में धूल चटा सकता हूँ। फ्लोर का मतलब क्या है? आई कैन फ्लोर, फ्लोर का मतलब जैसा हम जानते हैं ये ज़मीन जो फर्श होती है उसे फ्लोर कहते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है कि जिसे मैं एक ही मिनट में धूल चटा दूँ, एक ही मिनट में जिसे मैं फर्श पर गिरा दूँ, तो ऐसे आदमी से लड़ने का कोई मतलब नहीं है। सो सेइंग, ऐसा कहते हुए, सो सेइंग का मतलब क्या है? ऐसा कहते हुए Vijay Singh casually crumbled the lump of salt. Vijay Singh ने बहुत ही आराम से, कैजुअली का मतलब यहाँ पर क्या है? आराम से, उसे crumble the lump of salt, उसने लंप ऑफ सॉल्ट को, नमक के ढेले को क्रश कर दिया। And let the stone drop in the darkness, और उसने स्टोन को धीरे से, जो ओरिजिनल स्टोन उसने लिया था, वास्तविक स्टोन, उसने उसे धीरे से अंधेरे में गिरा दिया।
He held out his hand, उसने अपना हाथ निकाला, and commanded the ghost to taste the powdered stone, और उसने अपना हाथ उठाया, अपना हाथ निकाला, एंड कमांडेड और आदेश दिया और बताया, कमांडेड का मतलब क्या है, बताया, आदेश दिया उस भूत को, to taste the powdered stone, कि वो ये जो पावर्ड स्टोन, ये जो पाउडर हुआ है इसमें, पाउडर जो बना है इस स्टोन का, इसे चख लो, देखो ये वही सॉल्ट है या नहीं जो मैंने तुमसे कहा था, ये वही बात है या नहीं। विजय सिंह ने उस भूत से कहा। मिसमराइज विद द पहलवान्स एक्स्ट्रॉर्डिनरी स्ट्रेंथ, बहुत ज़्यादा अचंभित होकर के, बहुत ज़्यादा हाइप्नोटाइज होकर के, मिसमराइज का मतलब क्या है, हाइप्नोटाइज जिसका मतलब मंत्रमुग्ध हो गया, वो उसके एक तरह से उसकी शक्ति का वो दास सा हो गया, गुलाम सा हो गया। The ghost did as he was told, ghost ने वही किया जो उसे बताया गया था। अलार्म शॉट थ्रू हिम, और डर उसके अंदर दौड़ गया। अलार्म का मतलब यहाँ पर क्या है, फियर, ठीक है, एक डर सा उसके अंदर दौड़ गया, वो बिल्कुल घबरा सा गया। This man could easily vanquish him in a wrestling bout in the dark. This man, ये आदमी, could easily, बड़ी ही आसानी से, वैंक्विश हरा सकता है, बहुत ही उसे धूल चटा सकता है। वैंक्विश का मतलब क्या है, डिफीट, ठीक है, trounce him in a wrestling bout, एक रेसलिंग के मैच में, इन द डार्क, अंधेरे में, वो उसे अंधेरे में एक ही बार में वो उसे हरा सकता है। बट लेकिन, परहैप्स शायद, लेकिन शायद, he could be tricked in another way, तो उसने सोचा कि ऐसा तो हो सकता है लेकिन शायद इसे दूसरे तरीके से धोखा दिया जा सकता है, इसे दूसरे तरीके से हराया जा सकता है। ही कुड बी ट्रिक्ड, उसे धोखा दिया जा सकता है, उसे हराया जा सकता है, इन अनदर वेज, दूसरे तरीके से। अज्यूमिंग अ सर्वाइल मैनर, एक बहुत कमज़ोर आदमी का या एक नौकर सा आचरण धारण करके, ठीक है, अज्यूमिंग अ सर्वाइल मैनर का मतलब, सर्वाइल का मतलब होता है जो दूसरे की बहुत जी हुजूरी करे, तो बहुत ही जी हुजूरी वाला आचरण धारण करके, अम्यूजिंग का मतलब क्या है, धारण करके, उसे पहन करके, द घोस्ट सेड, उस भूत ने कहा, फ्रेंड विजय सिंह, दोस्त Vijay Singh, it is an honour to meet a man like you, ये बहुत ही सम्मान की बात है तुम्हारे जैसे आदमी से मिलना। इट इज़ एन ऑनर, ये सम्मान की बात है, टू मीट मिलना, अ मैन एक आदमी से, लाइक यू तुम्हारे जैसे आदमी से मिलना एक सम्मान की बात है। आई एडमिट, मैं मानता हूँ, to being, to being defeated, मैं अपने आप को हारा हुआ मानता हूँ। I admit to being defeated का मतलब मैं अपने आप को हारा हुआ मानता हूँ। बीइंग डिफीटेड का मतलब हारा हुआ, आई एडमिट का मतलब मैं एक्सेप्ट करता हूँ, मैं मानता हूँ। बट लेकिन, where will you go tonight, लेकिन तुम आज रात कहाँ जाओगे। टू नाइट का मतलब क्या है, आज की रात, गो का मतलब जाएँगे, कि where will you go tonight, आज तुम रात में कहाँ जाओगे। रेस्ट इन माई हाउस, मेरे घर में आराम करो। रेस्ट का मतलब क्या है यहाँ पर, आराम करो, आराम करना। रेस्ट इन माई हाउस, मेरे घर में आराम करो। यू कैन लीव टुमारो, तुम कल जा सकते हो, तुम कल जा सकते हो, तुम हमारे यहाँ आराम करो। नाउ थॉरोली इलेटेड, अब पूरी तरीके से खुश। इलेटेड का मतलब क्या है, हर्ष से भरा हुआ, खुशी से भरा हुआ। थॉरोली का मतलब कंप्लीटली, अब खुशी से पूरी तरीके से भरा हुआ।
विजय सिंह रिप्लाइड, विजय सिंह ने जवाब दिया, I can not refuse your hospitality, मैं तुम्हारे इस सेवा सत्कार को इनकार नहीं कर सकता। हॉस्पिटैलिटी का मतलब क्या है? सेवा सत्कार करना, किसी को आमंत्रण देना, बहुत मेहमान नवाजी करना। तो मैं तुम्हारी इस मेहमान नवाजी को इनकार नहीं कर सकता। रिफ्यूज़ का मतलब क्या है? डिनाई, इनकार करना। बट लेकिन tomorrow you will go with me as my prisoner, लेकिन कल, बट टुमारो का मतलब क्या है? लेकिन कल, आने वाले कल को क्या कहते हैं? टुमारो। लेकिन कल you will go with me, तुम मेरे साथ जाओगे, एज माई प्रिजनर, मेरे कैदी बनकर। प्रिजनर का मतलब क्या है? कैदी। तुम कल कैदी बनकर मेरे साथ चलोगे। I must display the trophy of my victory to my people. I must display, मुझे ज़रूर दिखाना होगा, the trophy of my victory, मेरे जीत की ट्रॉफी को, टू माई पीपल, मेरे लोगों को, मुझे अपने लोगों को मेरी जीत की ट्रॉफी ज़रूर दिखानी होगी। The ghost bowed in agreement, वो भूत अपना एग्रीमेंट में, उस समझौते में उसने अपना सिर झुकाया, वो उसने माना। यहाँ पर बोर्ड का मतलब क्या है? Accepted. The ghost accepted in agreement, उसने मानी इस बात को, उसने माना। बट लेकिन silently vowed to kill Vijay Singh in the night. लेकिन बट का मतलब क्या है? लेकिन साइलेंटली का मतलब चुपके से, धीरे से, वोट, वोट का मतलब उसने शपथ ली, उसने कसम खाई, to kill Vijay Singh in the night, रात में विजय सिंह को मारने की उसने कसम खाई। He led him to his house in the cave, और वो उस गुफा में उसे अपने घर में ले गया। ही लेड हिम, वो उसे ले गया, टू हिज हाउस, अपने घर में, इन द केव, उस गुफा में। ठीक है, तो इस तरह से हमने देखा कि ये पार्ट जो सेकेंड पार्ट है इस चैप्टर का, स्ट्रेंज रेसलिंग मैच का पार्ट है, ये खत्म होता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.